अब वोट टाइम आ गया है जब दुबई को छोड़के बापस इंडिया जाना पड़ेगा खाली खाली एरपोर्ट लग रहा है पुरा जैसे इसको तो भरा होना चाहिए चलो पहले टेक्स रिफंड ले लेता हूं फिर आपसे मिलता हूं एंड मोमेंट पे एक फ्रेंड ने बोल दी आइफोल लाने के लिए तो टेक्स रिफंड लेने जरूदी अबी तो जबी भी आप यूए इसे कोई आइटम पर्चेस करेंगे और उसके आपको टेक्स लेना होगा एरपोर्ट पे तब क्या करना रहेगा यह सेल्फ मशीन दी उसके बाद में अपना फास्पोर्ट नमबर डालना है मर था धनला पाना क्ति इन्यी यही जर्टने आफ्ण मेंगा क। आज हाद मैंने की करूंफी क्वर्ट आइटम मात फिगले कारन्स दाल का फिकलवार्ट नमबग रहे लाद नहद देनिसेंॉ अब अबेंटे अगा? यह अबेंटे अगा? अबेंटे अगा? यहाँ मैं अबेंटेंट, यूह को थे एनिल.' अोके घ्योण साह्ट तेंडले सोहो प्योग जा मेंड़े lotta outline कर्योग इना? यह बिलां़। बिलालापकी और भाजाने देंस और देंस आप yourself billion दे जयघे शर्ड़े सकते हों इस दर बंच पीछ टो वहां पर ऊटो Western कुछ परेशानी हैं स circumstance में भी कर सकते हो और यह चीज है कि इनका क्या नाम है यह कैश भी दे सकते हैं आपको और अगर आपको अपने अकाउंड में वापस चाहिए तो मैंने सुचा कि अगर ही मुझे कही देंगे दिरम तो मेरे को 200 दिरम रखने पड़ेंगे संबाल के फिर मैं उसको एक्षेंज कर सारत आभी चलते हैं चेक in के लिए उसके बाद में आप से मिलता हूं क्योंकि बहुत जल्दी-जल्दी में आया में तो आपको टेक्स रिफंड बताना भी जरूरी था टेक्स रिफंड हो गया है और एक बार टेक्स रिफंड के बारे में आपको बतानी थी कि इस्पेशली एलेक्ट्रॉनिक में हमें जो है सीरियल नंबर चाहिए होता है इसलिए हम चेक करते ही हैं इलेक्ट्रोनिक आपके अगर लगेज में पूरा पैक भी है तो पूरा इलेक्ट्रॉनिक पहले आपको देखेंगे चार-पांच आइटम जितने भी है उसके बाद में ही वो एप्रूव करेंगे बड़ी लंबी लाइन लगी हुई है यार लगतो एमिरेट्स ही रहा है यह है हो एमिरेट्स ही है बहुत लंबी भी रहा है चोलो अभी केमरा ओफ करता हूं मैं और फिर आपके बाद फिर आपसे कि यहीं मिलताउ मैं एक पाज़ दर किस एक पात की लाइन वैंट्टिक फैस जोब म्लता हुन है तो कि अपन तो सेलव सर्विस कर लेते हैं अपना क्या है अपना क्यों पर Case Design आपन ज़रूर करें नहीं है अधे कुछ नहीं करना चाहिए दे जनता क्यों करी है फिर सुमज्छ भी नहीं आ रहा यहां सार शर्विस को सकती है तो तो अधित कुछ इस तरह के का यह भी मैं आपको दिखा देता हूं बट मुझे शाय से कि अपना वो नहीं पता बस क्या नाम है मतिता इस टृप्ति हो यह मैंने अपना डाल दिया डिचेल करता हूं अपयाया कर तो वाल दो जूकर करना यहां यहा किहीं है उन्हेयां दो हृ है इसक्नि कारें कि अपयाक कर देख भी स्केन नहीं होता हैggap आप मुझे कमेंट करके बताना अगर आपको पता है तो पहले मैंने चेक इन करवाया बैगेज में रख दिया उसके बाद मैं मेरे को एक और अलग काउंटर में बेजा किस चीज के लिए बायमेट्रिक के लिए तो जो इमिग्रेशन वाला बायमेट्रिक होता है वो तो अलग अब मुझे ही समझ में नहीं आया आइस बेसी कर लिए वो चेक कर रहे थे तो मुझे समझ में नहीं आया कि उन्होंने ऐसा क्यों किया अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना यह इमिग्रेशन काउंटर को ना हुए वीडियोग्राफी तो एलाव नहीं ह दुबई में अलगी अलग एक्सपीरियंस हो रहे है मेरे साथ में अभी क्या हुआ मैं इमिग्रेशन के बाद वो सेल्फ इमिग्रेशन ही था तो उसमें अपने आइस और फेस दिखाना था और स्कैन करना था और आप जा सकते हो तो अभी मैं अंदर आया सेक्योरिटी के ल अधर उसके बाद में मेरे को अलग किया अधर वैस नहीं कर रहा था वो पता नहीं ऐसा क्यों हुआ मुझे नहीं पता मेरे शूज में कोई मेटल तो एंगी है लेकिन अभी ऐसा हुआ मेरे साथ में 32 में जाना है ऊपर अब इसाथ क्यों आ रही है देखना कि समझ नहीं आया है मेरे विए सब एक साथ आ रही है सब एक साथ जा रही है अब उसके बजने लगे मैं भूल गया था सब के बजने लगे तो फिर क्या नाम है मैंने किसी और की ट्रे में रखा वो चले ही गए दो सिके मेरे चालिस रुपे का नुक्सान यह ड्यूटी फ्री अब पांच का दिरम का नोट पड़ा है मतलब मेरे पास वह मैं रखूंगा संबाल के बागी और तो कुछ नहीं है खाने का फिर मैं कुछ नहीं खाया मैंने का फ्लाइट में तो मिलेगा लेकिन अभी भूख लग रही है और यह फ्लाइट चलेगी दसवेज है वो देगी साड़े दस ग्यारा वे तक मुझे खाने को चलो ठीक है मैनेज करेंगी कोई दुकत नहीं को नो तो बजी गए हूं अब जबेटें है यह तो टूरिस्ट का वाव है मतलब टूरिस्ट को पुरे दुबाई मैं पता नीकितने लोगों ने रोका मुझे नो नो फोटो नो वीडियो अच्छा है जिली का पूरा बदला यहां पे निकल गया है दिली में मेरा फस्त गेट था यहां पे लाश्ट है भी 32 कुछ लगाया भी नहीं अदली एरपोट अच्छा है यार इससे तो हाँ पर कम से हम एलीवेटर तो लगे हूँ है वो चलने वाले तो यहां चलते रहो चलते रहो तो गलत है कि दुबाई से कोई देख रहा तो दुबाई वालों को बोलो एलीवेटर लगाएं इतने सारे फाल्टू के से इसको रूम बना रखें इससे अच्छा एलीवेटर ही लगा लें अब बैचारा कोई इसकी फ्लाइट छूट रही हो तो बचारा भागबाग के परिसान वैसी हैंड वैगेज भी तो होता है कि वी थर्टी हो गया गेट आगया वी थर्टी टू है अपना कि अभी तो नो नि बजीए वी तभा नो बजे से होगा बोर्डिंग स्टाट आ गया वी थर्टी टू अब बात कर लेते हैं डॉकुमेंट्स की अगर आपको यूए इसे इंडिया में आना है तो आपको क्या क्या डॉकुमेंट्स चाहिए मैं आपको बता देता हूं आपको चाहिए होगी कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट जो 72 आर्स के अंदर की होनी चाहिए आपके डिपार से तो रिपोर्ट के उपर मैंने एक वीडियो लास्ट वाला बनाया हुए तो आप उसको देख सकते हों कि यूए में मतलब इस्पेशली दुबई में अब कहां पर जाके अपना टेस्ट करवा सकते हो तो उसके उपर मैंने पूरा व्लॉग बनाया हुआ है आप देख लेन अब यूए से अगर आप इंडिया आते हैं तो आपको यह सुईदा पर रेजिस्टेशन करना पड़ेगा और वो रेजिस्टेशन आप जो है उसमें आपको कोविट का अपना सेर्टिफिकेट लगेगा वैक्सीन का नेगेटिव रिपोर्ट लगेगी और अपका टाइम आउट हो रहा था वह एर्र आ रहा था तो आप मौजला से करना तो आपका एक बार में हो जाएगा करूम से बिलकुल मत करना तो यह आपको चाहिए अच्विदा आपको चाहिए कोविट की निगेटिव रिपोर्ट आपकी टिकेट पगेड़ा बस यह मतलब दो में गॉरेंटाइन और यह सब चीजें करनी पड़ेंगी तो अभी मैंने आपको बताया दिया चेक इन मैंने कर लिया अब आपको मैं डेली में जाके कस्टम का और बताऊंगा तो कि मैं आपको पता आट दस पाज्यूम लेकर आ रहा हूं अब मैंने एक आइपोन भी ले लिया डून भी मैंने ले लिया है न सीग्रेट भी है मेरे पास 5-6 तक देखते हैं तो अब देखते हैं ऐसा नियों के वो लोग लें क्यार आप तो इसको सेल करने जा रहे हो ऐसा मेरा कोई इंटाइजन नहीं है आइफोन मेरे फृंड का है ड्रोन मेरा है ऑन बाकी सिग्रेट भ जाके देखते कस्टम वाले कैसे इसको रियक करते हैं और मेन बात तो आपको मैंने बताई थी कि आपको जो कोविट रिपोर्ट की निगेटिव मतलब जो चाहिए वेक्सिनेशन चाहिए एर सुविदा चाहिए यह सब आपको हाड कॉपी में प्रिंट आउट लेके यहां पर आना है यह सौफ्ट कॉपी नहीं मानते है यहां पर दो लोवी बनी वी है लेफ्ट साइड में बिजनिस क्लास, फर्श क्लास और सामने एकनोमी क्लास तो अपना दो एकनोमी है है अब इ 그래서 आपकार कर दो यह फ行ा से करोड़ी फैसरों वाली लेकिन इसलोर में डबल मny lyi मतलब यह मेरी सीट और इसके पास वाली यह क्योंकि मेंन को सोह Mexican नतुर आए फिर सीटै मोच राग जब निस लिआए तains सबमार्ट के था की इतना कमफट नहीं जाब आए इंडों के साइड में और लेक्स पेस वगरा तो सब नॉर्मर्ली है लेकिन हाँ डोमेस्टिक सीट्स में जो डोमेस्टिक पाइट हुथी उसमें लेक्स पेस से इसमें जाला है आज पी उरान का समय सोगें लेक्स पर उरान खरेंगे यदि आखो किसी सहायदा के अब शक्ता हो निक्रस्या हमें बताएं खनेवाद वो लिए को इसरे किसी स्वेश्सिक पाइड़ किसी सब्सक्राइब लेड़ी देट है जाएब सेष्सिक पर इसमेस्टिक सर्टी किसी स्वेश्सिक परी जाल्सिक धिस्ट्स्यां निएम्हबड़ मत अभीछ उट है औरूज नजयाता जिस इक्राशा का घडने बादर आंवार और प्रफ्स, फछेखे ड़ात नगयाता जडनितो तो यहां सेगत के विशके झाल भी का भाएjakसी इंचा पर डेही हिए अडेग redesign कि सिङ्ट धे The government of India requires all arriving passengers to take a molecular test on arrival and other go-health screening measures as directed by the authorities. We remind you to have a printed copy of completed self-declaration form as RT-PCR test. अब आशर है कि यह उड़ान सकत रही और आप से रिचल की मुलाकात होगी, नमस्कार। मिग्रेशन वालों ने तो कुछ भी नहीं पूचा, हाँ यह लेकिन यह है कि अगर जैसे आप फ्लाइट से बाहर निकलोगे, वहाँ पर यह बलब ड्यूटी ऑफिसर बैटे हुए, वह आपका COVID की रिपोर्ट और निगेटिव टेश्क देखेंगे, मतलब यह सुविदा मैं एकजिट हो गया हूँ, कस्टम डिपार्टमेंपे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, आराम थे, बहुत कुछ भी नहीं हुआ, मतलब एक मिट के लिए मशीन में उन्होंने रोका था, बट मैंने ऐसे रिएक किया कि अपने तो कुछ गलत किया ही नहीं है, तो उन्हों मैंने रिपोर्ट दे दी थी, इसलिए नहीं हुआ, मतलब कोविट की निगेटिव रिपोर्ट दिखा दी थी, पहले इसलिए टेस्ट नहीं हुआ, तो यार यह दुबई सीरीज का यहीं पर एंड होता है, आई होप आप सभी को यह मजा आया होगा दुबई सीरीज में, मै आप से नेक्स वीडियो में मिलता हूँ, आज के लिए इतना ही, थैंक यू